कार्तिक मास शुरू हो चुका है, यानी कि Kartik Ka Mahina, जिसमें बहुत सारे पर्व आते हैं, जैसे हम देखते हैं, जिसमें विष्णु जी की पूजा की जाती है, भगवान की पूजा की जाती है और लोग ज़्यादातर तारों की छाँव में उठकर कथाएं पढ़ते हैं, भगवान का सिमरन करते हैं, प्रभात फेरियां निकालते हैं। यानी कि कितना इम्पोर्टेंस और कितना हम कहते हैं कि पूजा करने वाला यह महीना है, कितनी महत्वता है इस महीने की। लेकिन क्यों इसको इतनी महत्वता दी गई है, ये आज हम पंडित जी से जानते हैं।
आ, बहुत अच्छा प्रश्न पूछा नेहा जी आपने। देखिए, कार्तिक के महीने को सर्वगुण संपन्न महीना कहा गया है।
जी।
इस महीने में आपको हर दोष से शांति मिलती है। इस महीने में हर आपकी हेल्थ से संबंधित इशू समाप्त हो सकते हैं। इसकी मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा। यह महीना अपने आप में परिपूर्ण महीना है। यह महीना हर और हरि का महीना है। यह महीना शक्ति का भी महीना है। यह महीना बेसिकली लक्ष्मी का भी महीना है। और सबसे बड़ी बात, देवताओं के सेनापति का महीना है। इस महीने में देवताओं ने सबसे बड़ी बात दैत्यों पर सर्वदा सर्वदा के लिए विजय प्राप्त कर ली थी। ये वो महीना है। अब इस महीने के बारे में थोड़ा सा जानते हैं। देखिए, इस महीने का सबसे बड़ा पर्व है महीने का मध्य, यानी कि दीपावली, यानी कि दीपों का आवागमन।
जी।
तीन दीपावलियां होती हैं साल में, तीन दीपावलियां होती हैं। मैं आपको पहली बार ये बताने जा रहा हूं। एक दीपावली होती है जीव जंतु की, जब चंद्रमा अपनी सोलह कलाओं से लैस होता है, शरद पूर्णिमा। Kartik Ka Mahina तब से शुरू होता है। और Kartik Ka Mahina कब खत्म होता है? देव दीपावली से। तो एक तो वही जीव जंतुओं की दीपावली जिसे हम शरद पूर्णिमा कहते हैं, एक होती है देवताओं की दीपावली जिसे हम देव दीपावली कहते हैं, और एक दीपावली हम मनुष्यों की दीपावली होती है जिस दिन महालक्ष्मी का पूजन किया जाता है। और इसमें इसी महीने में विशेषतर आद्या काली जयंती भी है जिसे हम काली चौदस कहते हैं।
जी।
महाकाली का जन्मोत्सव है वो, और उसे काली दीपावली भी कहते हैं। बंगाल में मनाया जाने वाला सबसे बड़ा पर्व है। इसी महीने में कुबेर का आवागमन भी है, धन्वंतरी का आवागमन भी है। और ये जो महीना है मूलतः एक महीना पूरा ये समुद्र मंथन का महीना है। और इसी के समुद्र मंथन के पंद्रहवें दिन लक्ष्मी का उद्गमन हुआ था। कमला जयंती है इस दिन, दीपावली पे। कितना खास महीना है। और इस महीने का अब मैं आपको मूलतः अध्यात्मवाद बताता हूं। यह महीना कृतिका नक्षत्र से जुड़ा है। कृतिका किसका नक्षत्र है? सूर्य का नक्षत्र। तो कार्तिक भगवान यानी कि भगवान शंकर के बड़े पुत्र, पार्वती और भगवान शंकर के बड़े पुत्र यानी कि देवताओं के सेनापति, जिनकी पत्नी का नाम देवसेना था, उनका महीना है ये। और उन्होंने ही बेसिकली जितने भी दैत्य थे उन पर विजय प्राप्त की थी। ये वो महीना है। और कार्तिक को जो नाम मिला है वो कार्तिक की वजह से मिला है, कृतिका नक्षत्र की वजह से मिला है। अब कृतिका नक्षत्र क्या है? सूर्य का नक्षत्र है। सूर्य अग्नि चंद्रलोचना है, भगवान शंकर का ही नाम है ये। और कृतिका छह तारों का समूह है, छह अग्निशिखाएं हैं, भगवान शंकर की लटाएं हैं ये छह, जिनसे मूलतः कार्तिकेय की पालन पोषण किया गया था। कौन थी कृतिकाएं? भगवान शंकर की सालियां, यानी कि चंद्रमा की पत्नी, उन्हें नाम दिया है कृतिका। कृतिका जो नक्षत्र है वो चंद्रमा की पत्नी है और छह कृतिकाएं अलग अलग हैं। तो मूलतः ये शिखाएं हैं, अग्नि शिखाएं, जिनसे बनकर ये नक्षत्र उत्पन्न हुआ है। तो भगवान कार्तिकेय को जन्म किसने दिया? पार्वती ने। पाला किसने? कृतिकाओं ने। उनको छुपा के रखा गया, क्योंकि ये भविष्यवाणी की गई थी विधाता द्वारा कि भगवान कार्तिकेय ही सभी दुष्टों का अंत करेंगे। और ये महीना मूलतः सबसे बड़ा है, क्योंकि इस एक महीना ही ऐसा है जिसके अंदर अगर आपसे ब्रह्म हत्या भी हो गई हो तो वो पाप आपका दोष कट जाता है। मात्र कार्तिकेय के दर्शन से ही सभी पाप धुल जाते हैं। और दक्षिण भारत का तमिल दीपावली पर्व भी इसी महीने में मनाया जाता है और ये सबसे बड़ा महीना है जब आपके सारे पाप, सारे द्वेष, सारी कुंठाएं खत्म हो जाती हैं। इसी महीने के अंदर रूप चतुर्दशी आती है, जब आप सौंदर्य पा सकते हैं, जब आप अपनी सारी बीमारियों को अंत से मिटा सकते हैं। यही महीना है गाय के पूजन का और यही विशेष महीना है गोवर्धन पूजन का, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण ने इंद्र तक को उसका मान मर्दन कर दिया था। तो कितना खास है ये महीना, आप सोचिए। अब
जी, तो पंडित जी, जैसे इतनी महत्वता आपने बताई है, इस दिन तारों की छाँव में पूजा पाठ करने की बड़ी महत्वता होती है, इसका क्यों, इसके साथ क्या कनेक्शन है?
बिल्कुल देखिए, तारों की छांव का मतलब होता है अरुण उदय काल।
जी।
दो चीजें देखी जाती है, अरुण और वरुण। अरुण जो है वो बेसिकली वाहक है। किसके वाहक हैं? सूर्य के। सूर्य के आने से पहले अरुण आ जाते हैं। जब आपने आकाश में देखा होगा लालिमा छाई रहती है, तो ये महीना जो होता है ये शरद का महीना शुरू हो गया, अब सर्दी शुरू हो गई है।
जी। जी बिल्कुल।
इस महीने में कुछ चीज़ें मना है, जैसे बिस्तर पे सोना मना है, जैसे गर्म पानी का इस्तेमाल मना है। अब कई लोग तो करते हैं, क्योंकि ये महीना जो होता है अपने आप को शांत और शीतल रखने का महीना है।
जी बिल्कुल।
सर्दियों के लिए आने वाली शिशिर ऋतु के लिए आपको तैयार होना है। तो इस महीने में ठंडे पानी से स्नान किया जाता है और सर गीला किया जाता है रोज़। कई महिलाएं कर, कई पुरुष जो कार्तिक माने महीने मानते हैं, इस महीने में उबला हुआ भोजन करते हैं। और इस महीने में सर्वदा जीरे का इस्तेमाल भी मना किया जाता है, क्योंकि ये महीना वो महीना होता है जिसमें जीरे में कीड़े लग जाते हैं। साइंटिफिकल दृष्टि से ये महीना मच्छरों को की पैदाइश का महीना है, सबसे ज़्यादा मच्छर इसी महीने में होते हैं और दीपावली के बाद धुएं के कारण और दीपों के जलने के कारण उन मच्छरों का अंत होता है। बीमारियों का अंत इसी महीने से शुरू हो जाता है। कारण क्या? कृतिका नक्षत्र। कृतिका नक्षत्र में गुस्सा है और इसी नक्षत्र के कारण हम मासिक कार्तिका दीपम पर्व मनाते हैं। हर महीने में जब कृतिका नक्षत्र आता है तो हम कार्तिक दीपम पर्व मनाते हैं, कृतिका दीपम।
जी।
और ये महीना कृतिका दीपम पर्व का खास महीना है, ये दीपों का महीना है, क्योंकि दीप कौन है? इटसेल्फ कौन है दीप? दीप है भगवान शंकर। ये महीना हर का है, हरि का है। सात बसात के अंदर ये महीना भगवान कार्तिक का भी है, ये महीना लक्ष्मी का है और यही महीना पार्वती का भी है।
जी पंडित जी, तो जैसे इतनी महत्वता है इस मंथ की, इस महीने की, तो उस दौरान जन्म लेने वाले बच्चे, उनके जीवन में भी ये खुशहाली उनको मिलती होगी, यानी कि ये फायदा मिलता होगा।
देखिए क्यों, मैं बता देता हूं आपको। कृतिका नक्षत्र के अंदर जो भी बच्चे पैदा होते हैं उनसे माँ बाप का बिछड़ाव ना हो कार्तिकेय की तरह, क्योंकि कार्तिक बिछड़े रहे हमेशा अपने माँ बाप से, नाराज रहे, तो माँ बाप से बच्चे ना बिछड़ें, इसलिए इस महीने में जितने भी बच्चे पैदा होते हैं उनकी कार्तिक शांति कराई जाती है, जिसे अपन काती की शांति कहते हैं।
जी। जी।
अलग अलग भाषाओं में अलग अलग नामों से बुलाया जाता है, उसे कार्तिक शांति कहा जाता है, क्योंकि वो बच्चे बहुत ज़्यादा गुस्सेवान होते हैं, अपने माता पिता से भी झगड़ लेते हैं, जिस प्रकार से भगवान कार्तिक झगड़े थे, तो उस चीज़ को टालने के लिए, बच्चे के गुस्से को टालने के लिए मूलतः इस महीने में कार्तिक कराई जाती है, कथक।
उनकी कत्तक पूजा करवाई जाती है। तो पंडित जी, वैसे मैंने सवाल, पंडित जी इस महीने का इतना महत्व आपने बताया, यानी कि इतना फायदा मिलता है, तो हमारे व्यूअर्स के लिए एक उपाय बता दीजिए कि उनको उतना लाभ मिले।
जी। देखिए, ये पूरा महीना जो है वो सूर्य के नक्षत्र से संबंधित है और इस महीने में ये खासियत क्या है कि सूर्य की परसेंटेज कम हो जाती है, सूर्य जो है वो नीच का हो जाता है तुला राशि का, इसलिए इस महीने में सर्वश्रेष्ठ रहता है सूर्य की अनुपस्थिति में या सूर्य के ठंडा होने पर आप ज्योति जगाएं।
जी।
ये महीना है दीपमालाओं का, तो विशेषतर छह दीपक रोज, क्योंकि छह कृतिकाएं हैं, छह दीपक रोज आपको घर में शाम के समय पर प्रज्वलित करने चाहिए। इससे जीवन की हर इच्छा आपकी पूरी हो जाती है। और ये महीना है तेल के दीपकों का, घी के दीपक ना जलाएं, तेल के दीपक जलाएं।
बहुत बहुत धन्यवाद पंडित जी इस अहम जानकारी के लिए।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद नेहा जी, और दर्शकों आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
उम्मीद है ये जानकारी आप सबको बहुत पसंद आई होगी। तो फ्रेंड्स, इसी तरह की और भी जानकारियां हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे। तब तक के लिए नमस्कार। लेकिन जाने से पहले हमारा YouTube channel Kundli TV, Facebook page Kundli TV like और शेयर करना ना भूलें।